Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? और सुबह का है टाइम, पौने दस का टाइम हो गया है। युवान जस्ट सोकर आया है अभी, और जब भी वो नानी हाउस आता है तो उसका जो रूटीन है सोने का खासकर वो चेंज हो जाता है। तो रात को थोड़ा सा लेट सोता है तो सुबह थोड़ा सा लेट उठता है, तो ये रहता है जब भी वो नानी हाउस आता है। तो अभी वो उठा था तो जस्ट मैंने उसका अभी डायपर जो है ना वो निकाला है, क्योंकि जब भी सोकर आता है तो उसको मैं डायपर फ्री फ्री कर देती हूँ, मैं डायपर निकाल देती हूँ, पूरे दिन इसको डायपर में नहीं रखती हूँ। और अभी जो नानी घर आया हुआ है ना तो इसमें मैं क्या करती हूँ ना, डायपर में थोड़ा सा लगा के रखती हूँ, क्योंकि ना यहाँ पर थोड़ा सा ना ठंडा मौसम रहता है इसलिए। और आज आपके साथ मैं अपने बेबी का फोर मंथ रूटीन मैं शेयर करूँगी, वो क्या-क्या करता है पूरे दिन, उसका जो रूटीन रहता है वो कैसा रहता है।
क्या हो गया? पकड़ के दिखाओ, पकड़ के दिखाओ, पकड़ो पकड़ो। अच्छा ये पकड़ो, पकड़ो पकड़ो। अच्छा ये दीदी का पर्स पकड़ना है, ठीक है? दीदी का पर्स पकड़ो। ये देखो, ये पकड़ेगा, ये देखो, कुछ देख ही नहीं रहा है ना। ये पकड़ लिया, ये देखो, ये भी देख रहा है। और सुबह के हो रहे हैं सवा दस, दिख रहा है? ये टाइम हो गया है, दस बज गया है सुबह का। एक्चुअली मैं उठ तो जल्दी गई थी, सुबह के दस बज गए हैं। वैसे मैं जल्दी उठ गई थी बट मैं लेट ही रही, मेरा पेट ख़राब हो गया था बहुत। तीन से चार बार मैं वॉशरूम होकर आ गई थी, मैं लेट ही रही थी, पेट में दर्द हो रहा था ना इस वजह से। तो आरना भी उठ गई थी, तो आरना फिर से सो गई है। और अभी बस इसका डायपर मैंने निकाला है तो ये भी उठ गया है। आजकल ये जो है ना यहाँ पर लेट सो रहा है, लेट उठ रहा है, इसका रूटीन यहाँ का। जब भी ये नानी के घर आता है ना तो उसका जो रूटीन है ना वो चेंज हो जाता है। और मैं, मैं आपको मैंने बताया था, आपको बताया था ना कि मैं घर जाऊंगी, क्योंकि आना बोल रही थी कि मम्मी मेरे एग्ज़ाम ख़त्म हो गए हैं तो वहाँ पर चलो, घर चलो, नानी घर चलो, थोड़े दिन, थोड़े दिन रह कर आते हैं। मैं कहा चल ठीक है, क्योंकि फिर इसके रिज़ल्ट आ जाएगा, उसके बाद फिर स्कूल शुरू हो जाएगा, फिर तो आना ही नहीं हो पाएगा, इसलिए मैं आ गई थी। अब मैं आज है फ्राइडे, तो मैं जाऊंगी मंडे को जाऊंगी, मैं मंडे को संडे को जाऊंगी मैं। हेलो हेलो। और आज मैं आपके साथ इसका जो फोर मंथ रूटीन है वो मैं शेयर करूंगी, क्योंकि मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि दीदी बेबी का फोर मंथ रूटीन शेयर कीजिए, कि मैंने बोला भी था कि इसकी जो एक्टिविटी है ना बहुत चेंज हो गई है, अलग अलग वो चीज़ें करने लग गया है, तो वही मैं शेयर करूँगी। अच्छा, अगर एक चीज़ और बता दूँ, जो एक्टिविटी जो इस टाइम पर ये कर रहा है ना फोर मंथ में जब आरना थी, आरना थ्री मंथ में करने स्टार्ट मतलब थ्री मंथ की जब हो गई थी तब वो उसने स्टार्ट कर दी थी जो ये अब कर रहा है। तो दोनों अगर देखा जाए तो आरना इससे ज़्यादा एक्टिव थी। एक्चुअली क्या है ना कि जब बच्चे काफ़ी सारे कपड़े पहन लेते हैं ना, ठंड, अभी तो ठंड गई है तो काफ़ी सारे कपड़े होते हैं तो उसकी वजह से ना अच्छे से वो नहीं कर पाते हैं। पापा आवाज़ दे रही हैं। क्या पापा, क्या जगह पापा? अच्छा। आ रही हूँ, मैं लेने आ रही हूँ। मैं लेकर आती हूँ उसको। देखो दीदी आई, दीदी। हेलो बोलो। हेलो बोलो क्यारा। ये है हमारी छोटी सी क्यारा। हाँ अच्छा हाँ हाँ। और ये है हमारा युवान। और ये है हमारी क्यारा। उठ कर आ गई हैं। एक्चुअली ये भी सुबह जल्दी उठ गई थी। कल इसका इंजेक्शन लगा था तो शायद इसको रात को फीवर आ गया था। आना भी उठ गई। तो ये भी ये नीचे जाके सो जाती है पापा के पास ना तो काफ़ी देर तक सोती रहती है। और ना इसका बर्थडे आ रहा है आठ अप्रैल को। इसका बर्थडे है, ये हो जाएँगी पूरी एक साल की हो जाएँगी। चलो भाई, ओ नीनी आई नीनी आई। अच्छा अच्छा। तो आज मैं आपके साथ इसका फोर मंथ रूटीन शेयर करूँगी, ठीक है? पूरे दिन क्या करता है, इसकी क्या क्या एक्टिविटी चेंज हुई है मतलब एक्टिविटी कर रही है, इसकी एक्टिविटी क्या क्या हुई है और इसकी हरकतें भी चेंज हो गई है। ये देखो, प्यार। होली क्या हो गई?
तो नीचे आप सबसे बात करने के बाद फिर ना मैं खेलने लग गई थी क्यारा के साथ और युवान के साथ। तो उसके साथ जो है ना मैं पहले तो आधा घंटा या एक घंटा खेलती हूँ। मैं डायरेक्ट उस जब वो सोकर उठता है मैं तुरंत उसको दूध नहीं बना कर देती, क्योंकि रात भर जो है ना बीच बीच में जैसे वो दो बार उठता है। अच्छा, मेरे पास कमेंट बहुत आते हैं कि दीदी बेबी जो है ना रात को कितनी बार उठता है, वो कितनी मतलब कित रोता कब है। तो देखो रात को जो है ना वो दो बार उठता है और दोनों बार जो है ना फिर वो दूध पीकर फिर वो सो जाता है। तो मैं अपना ही उसको दूध पिलाती हूँ, वो पी सो जाता है। तो जब वो सुबह उठता है तो थोड़ा सा मैं अपना ही दूध देती हूँ उसको, तो उसके बाद फिर वो खेलता रहता है। फिर एक घंटे के बाद जब वो खेल कर हटता है तब मैं उसको बॉटल वाला दूध देती हूँ, क्योंकि जित बच्चा जो है ना जितना बड़ा हो रहा है ना उसके अकॉर्डिंग जो दूध है ना उतना मेरा आता नहीं है। अब बच्चा को उसकी जो भूख होती है वो थोड़ी बढ़ जाती है, इस वजह से जो है ना वो उसको मैं उसको अब बॉटल वाला दूध पहले मैं एक बार देती थी दिन में, अब मैं उसको दो बार देती हूँ। अच्छा, यहाँ पर जो है ना पानी थोड़ा सा खारा आता है, तो मैंने युवान के लिए जो है ना बिसलरी की जो बॉटल है वो मैंने मंगवाई है। तो उसको गर्म करके और मैं तब देती हूँ। अच्छा, मेरे पास ये भी बहुत कमेंट आते हैं कि दीदी आप दूध कैसे बनाते हो? तो देखो, जब मैं घर पर हो घर पर होती हूँ तो उसका जो पानी है ना, मैं दूध का पानी बहुत अच्छे से उबालती हूँ, बहुत अच्छे से। जब वो ठंडा हो जाता है तो मैं उसको रख लेती हूँ। और जब भी मुझे दूध बनाना होता है, जैसे मुझे अगर तीस एम एल बनाना है तो मैं उसके अकॉर्डिंग जो है ना बॉटल में दूध को आ, पानी मिलाती हूँ और एक चम्मच दूध का जो पाउडर है वो मिल करके मैं दे देती हूँ। जितना भी मुझे एम एल पिलाना होता है उसके अकॉर्डिंग मैं बनाती हूँ। तो इस तरीके से बनाती हूँ मैं दूध। और युवान को जो है ना मैं थोड़ा सा गुनगुना ही दूध देती हूँ, क्योंकि वो ठंडा बिल्कुल भी नहीं पीता है। और जब सर्दी थी तो अब थोड़ा सा गुनगुना ही दूध अच्छा सही रहता है, क्योंकि क्या होता है ना, ठंड से अगर ठंडा दूध मैं पिलाऊंगी तो बच्चों को ना सर्दी भी लग सकती है और कफ भी बन सकता है। इसलिए जो है ना इसको मैं गुनगुना दूध ही पीती पिलाती हूँ और ये पी भी लेता है बहुत ईजीली। तो बस अभी उसको दूध पिलाकर आ गई हूँ। अच्छा, मैं सोच रही थी इसको नहलाने के लिए, बट आज थोड़ा सा ठंडा मौसम है, बादल सा भी हो रहा है, तो मैंने इसके कपड़े चेंज कर दिए हैं और बस इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया था युवान को पानी से, तो स्पंज कर दिया था। उसके बाद ही मैं इसके कपड़े चेंज कर रही हूँ। उसके बाद फिर जो है ना मैं इसको सुला दूँगी, क्योंकि इसके सोने का भी टाइम हो गया है। और जब वो घर पर होता है तब वो, मैंने जैसे आपको हमेशा बताती हूँ, तो इसका टाइम होता है सुबह सोने का दस साढ़े दस बजे ये सो जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि उठा ही लेट था, फिर ग्यारह के अराउंड, साढ़े सवा ग्यारह के अराउंड उसको मैंने दूध बनाकर पिलाया। फिर उतनी देर में खेलता रहा, तो I think बारह साढ़े बारह का टाइम हो रहा होगा। तो अभी देखो ये जब रो रहा है ना तो इसका यही टाइम होता है, मतलब ये जब रो रहा होता है ना, वैसे नहीं रोता है ये, जब रो रहा होता है तो समझ लो उसको नींद आ रही होती है, तो ये सो गया। अभी ये एक तो ये अंधेरे में भी सोता है, जैसे अगर लाइट जल रही होगी तो इतना ज़्यादा नहीं सोएगा, अंधेरे में अच्छे से सो जाता है। अभी ये सो गया है, उसके बाद बस एक डेढ़ घंटा सोया है। उससे पहले जब तक ये सोया था उतनी देर में मैं नहा कर बिल्कुल अच्छे से फ्रेश हो गई थी। और जब देखा कि ये उठ गया है तो मैं अभी इसके साथ थोड़ा सा खेलूँगी। दूध तो मैं अभी नहीं दूँगी इसको, अपना ही फीड करवाऊँगी जब ये सोकर उठता है तो।
ये देखो भाई, ये उठ गए हैं, ये उठ गया है। और ये मुझे पता है दोपहर में सोएगा ही नहीं है, नहीं सोओगे ना तो ढाई बजने वाला है। हाँ, ढाई बजने वाला है। अब इसको हम पिलाएंगे दूध।
वही ढाई बजने वाला है। तो उसको हम दूध पिलाते हैं, इसके बाद फिर ये खेलेगा, थोड़ी देर खेलेगा ये। आ, मुश्किल से ये सोया है, एक घंटा सोया है ये, एक डेढ़ घंटा सोया है, है ना बेटा? ये देखो कैसे देख रहा है। हम्म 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 हम्म। और बाहर ना मौसम थोड़ा ठंडा सा हो गया है, बादल सा हो रहा है बाहर। अरे ले ले ले, गिर जाओगे गिर जाओगे। चलो मैं उसको पहले फीड करवाती हूँ, फिर हम दोनों खेलेंगे, है ना, है ना बेटा? आए है।
तो अभी मैं इसको फ़ीड करवा रही हूँ। अच्छा, जो फ़ीड है ना, मैं कैसे करवाती हूँ कि अगर अपना करवा रही हूँ, बिल्कुल कहते हैं ना कि बच्चे का पेट नहीं भरता है माँ के दूध से, तो आपको क्या करना है कि एक साइड से जो है ना पंद्रह मिनट तक पिला के रखो बच्चों को, फिर बिल्कुल अच्छे से जब ब्रेस्ट बिल्कुल अच्छे से खाली हो जाए ना, उसके बाद जो है ना फिर दूसरे वाले ब्रेस्ट पे जो है ना आप दूध पिलाओ। इससे ना बच्चे का पेट भी अच्छे से भर जाता है। आप एक बार कभी नोटिस कीजिएगा, इस तरीके से करोगे ना तो एक बार नोटिस करना कि बच्चे का पेट भर रहा है या नहीं भर रहा है, क्योंकि कमेंट आते हैं मेरे पास कि दीदी बच्चे का पेट नहीं भर रहा है, कैसे पता चलेगा। तो देखो, अगर पेट अगर बेबी का भर जाएगा ना तो आप खुद ही नोटिस करोगे कि वो खेलता रहता है, रोएगा नहीं, है ना। अगर बच्चे का पेट नहीं भरेगा तो वो रोएगा, चिड़चिड़ा सा भी हो जाता है। तो आप ऐसे कोशिश करके देखिए, देखना कि अगर जब आप दूध बच्चों को पिलाते हो अपना तो पंद्रह मिनट तक उसको लगा के रखें और दबा के रखें ताकि दूध आता रहे। इस तरीके से करना है। मैं आ, मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखाऊंगी कि कैसे करना होता है, ठीक है। मैं अभी तो मैं नहीं बता पाऊँगी ऐसे, जब तक मैं दिखा के नहीं बता पाऊँगी तो आपको समझ में नहीं आएगा। अच्छा, अभी दोपहर का टाइम है, मैं आपको कह रही थी कि दोपहर में सोता नहीं है तो ये आ, खेलता रहता है, तो मैं उसको खेल खेलने में लगा रहता है ये। अच्छा, अभी आजकल ना पकड़ने लग गया है और जैसे इसके पास लेके जाओ ना तो तुरंत जो है ना अपने हाथ को इस तरीके से अपने फेस के पास लेकर आता है और चीज़ों को पकड़ लेता है। बहुत पकड़ने लग गया है। और ना आ, बालों को भी हमारे जो मेरे, मैं कि उसको गोद में लेती हूँ तो मेरे बालों को पकड़ता है, नोचता है, हाँ, और हंसता है, हंस मतलब लोगों को देख के जब बात करेंगे तो वो हंसता है, बात करने की कोशिश भी करता है ये। जैसे हम बोलते हैं हमारे लिप्स को देखता है, फिर उस तरीके से वो भी बहुत कोशिश करता है बोलने की। मैं आपको दिखाऊंगी, देखना ज़रा।
तो देखा ना आपने, वो ऐसे ना अपना खेलता रहता है, बातें भी करता है खुद से ही। अच्छा अभी नानी के साथ मस्ती कर रहा है, खेल रहा है और सोया नहीं है दोपहर में, क्योंकि रूटीन चेंज हो गया है इसका सोने का, तो ये सुबह सोता है और फिर सीधा रात को सोता है है ना। तो ऐसे ही मैंने और बहुत टच वुड है कि मतलब दोनों बच्चे मेरे ज़्यादा परेशान नहीं करते हैं, ना ही आरना ने किया ना ही युवान करता है, तो टाइम पर सो भी जाता है ये अपना। और रात का टाइम हो चुका है तो देखो ये भतीज के साथ खेल रहा है, मतलब दोनों खेल रहे हैं और बहुत अच्छा लग रहा था ये, मतलब क्यारा जो है ना बेबी का हाथ पकड़ रही थी एकदम, जैसे हम हम अपनी फिंगर देते ना बच्चों को हाथ पकड़ने के लिए, तो उस तरीके से वो भी दे रही थी, तो वो पकड़ रहा था। तो ये देखो इस तरीके से ना बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने अपनी बहन को बताया तो उसने भी वीडियो जो है ना वो भी बनाने लगी उसकी। अच्छा अभी दोनों खेल रहे हैं। अभी मैंने बेबी को जो है ना बॉटल से दूध दे दिया है और मैं उसको रात को जब वो सोता है ना, क्योंकि ना मैं उसको बॉटल से दूध देती हूँ, इससे क्या होता है ना बच्चा जल्दी अच्छे से सो भी जाता है और खाली पेट रहेगा तो बच्चा बार बार ना उठता रहेगा, तो उसको मैं बॉटल से ही दूध देती हूँ। और देखो कैसे देखता है, ये देखता ही रहेगा, मतलब उसको पता चल जाता है कि हाँ यहाँ पर कैमरा रखा हुआ है, तो उसको भी देखना होता है। अच्छा बेबी का मैं जो है मैंने डायपर लगा दिया है और डायपर जो है ना मैं क्रीम लगा कर ही उसको पहनाती हूँ क्रीम। और आजकल जो है ना मौसम चेंज ही हो गया है, गर्मी आ गई है, तो थोड़ा सा पाउडर भी लगा देती हूँ क्योंकि पसी पसीने आते हैं ना इसलिए। तो अभी मैं इसको सुलाऊंगी जाकर। और अभी टाइम हो गया था साढ़े आठ हो रहे थे, घर पर होता तो ये मैं इसको सुला देती, आठ बजे तक ही सो जाता है, बट अभी टाइम साढ़े आठ हो गया है तो पौने नौ बजे तक मैं इसको सुला दूँगी। तो बस इसको भी मैं रेडी कर रही हूँ सुलाने के लिए। और अभी हम ये बाहर बैठ के खाना खाएंगे, इस वजह से जो है ना मैंने बाहर नहीं सुलाया, अंदर ही सुला दिया इसको, तो ये सो गया है। इसका जो आज का रूटीन था इतना ही मैं शेयर करूँगी, फोर मंथ रूटीन। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और रूटीन कैसा लगा मुझे बताइएगा, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, good night.